हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात कर लेते हैं जमुना ऑटो इंडस्ट्रीज़ की। क्विकली एनालिसिस देख लेते हैं। चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो जमुना ऑटो इंडस्ट्रीज़ में आप देख रहे हो स्टॉक में यहाँ भी आज फॉल देखने को मिला है और इवन आप देखें तो निफ्टी थोड़ा अंडर प्रेशर नजर आते हुए दिखा, बट jamna auto की बात करें तो यहाँ पे कंसिस्टेंट फॉल है। दिस इज द फोर्थ और फिफ्थ सेशन के स्टॉक में धीरे धीरे करके ही स्लम्प आ रहा है, बट आते हुए नजर आ रहा है और वॉल्यूम भी बढ़ रहे हैं जो कि ड्रॉप डाउन मोमेंटम के साथ। तो यहाँ पे आप देखें स्टॉक में ब्रेकआउट होना था बट ब्रेकआउट फेल हुआ, इस बार भी सस्टेन नहीं कर पाया ऊपर के लिए, यहाँ कहीं इस लेवल पे, और फिर यहीं से फॉल होते हुए नजर आया। अब क्या होने वाला है वो समझिए। यहाँ पे अगर आप देखें तो स्टॉक में आज जो सेल ऑफ देखने को मिला है अपन को वो रहा है 125, यहाँ पे अपन को सपोर्ट देखने को मिला है। और ऊपर की दिशा में देखें तो सेलिंग थी 132 से, तो बायर अपन को देखने को मिले यहाँ कहीं 123, क्योंकि साइकोलॉजिकल लेवल है 125, तो ऑब्वियसली बायर्स यहाँ एक्टिव होते हैं, तो वो होते हुए नजर आए। स्टॉक ने सपोर्ट लिया। कल क्या होगा वो समझ लेते हैं। अब यहाँ पे कल के लिए थोड़ा आपको एक फिब का लेवल बता देता हूँ। यहाँ पे आप देखें कि अगर फिब के लेवल में आप यहाँ पे आपको नोटिस हो रहा होगा तो स्टॉक में फॉल जो बन रहा है, फॉल जिस हिसाब से आता है नीचे आता है, फिर एक पुल बैक आता है, फिर नीचे आता है, यहाँ पुल बैक्स आते हैं और उसी हिसाब से नीचे आते हुए नजर आ रहे हैं। तो पॉइंट फाइव का लेवल आज फिर से सस्टेन नहीं हुआ और रिट्रेसमेंट बना। यहाँ से आप देखें तो ये ग्रीन कैंडल के साथ रिट्रेसमेंट बना था, ऊपर गया था, यहाँ पे रिट्रेसमेंट हुआ, बट नेक्स्ट डे जब आया तो पॉइंट फाइव का लेवल वीकनेस देखने को मिली और इसीलिए बड़ा फॉल बनते हुए नजर आया। अब बड़ा फॉल बना, इसी वजह से स्टॉक में आज अपन को वीकनेस देखी और फर्दर फॉलिंग बन गई। एक तो रीज़न है। दूसरा आप देखें स्टॉक चैनल के अंदर चलते हुए नजर आ रहा है, ये कुछ फॉर्मेशन है, ऊपर रिटर्न बुक होते हैं, एक्यूमुलेट होते हैं, फिर रिटर्न बुक होते हैं आज और फिर नीचे जाके एक्यूमुलेशन होगा। तो फिर से जब एक्यूमुलेशन होगा तो यहाँ पे स्टॉक उसी दिशा में नीचे जाते हुए नजर आ रहा है। तो यहाँ पे कल के दिन अगर स्टॉक फर्दर फॉलिंग दिखाता है तो स्टॉक अपना का 120 के लेवल को टेस्ट कर सकता है, और अगर 120 का लेवल ब्रेक हो जाता है तो फिर समझ लीजिएगा कि स्टॉक आपको 111 के पास ही मिलेगा, क्योंकि ये हाफ ऑफ द जर्नी से ज़्यादा ही है और more than the half journey channel के अंदर। तो अगर more than the half journey में जो बोल रहा हूँ वो ये सोच लीजिए चैनल के अंदर ये आधी जर्नी तो कवर हो ही गई, तो यहाँ से जब आधी हो गई तो फिर बची हुई में स्टॉक में बड़ी तेज़ी से फॉल आता है। तो यहाँ पे अगर 120 का लेवल ब्रेक होता है तो स्टॉक ज़्यादा वीकनेस दिखाएगा। फर्दर वीकनेस के साथ स्टॉक में next support will be at 118 और फिर 118 के साथ साथ ऐसे 116 आपको दो से तीन तीन पॉइंट के सपोर्ट नीचे की दिशा में मिलते जाएंगे। तो ये हुए अपने सपोर्ट। बात आती है कि रेजिस्टेंस कहाँ होगी, तो ऊपर की दिशा में अगर 120 कल नहीं जाता है और वहाँ कहीं सपोर्ट ले लेता है यहाँ कहीं, या फिर यहीं से रिवर्सल होता है 123 से, तो फिर आप देखिएगा कि ऊपर की दिशा में जो टारगेट और हर्डल है अपने लिए 127 रहेंगे।
127 के बाद जो नेक्स्ट टारगेट रहेगा फिर वो अपना रहेगा यहाँ कहीं 130 के आसपास। तो ऊपर की दिशा के लिए ये वाले हो गई अपनी रेजिस्टेंस। तो होपफुली अब आपको क्लियर होगा कि स्टॉक में कैसा मोमेंटम चलने वाला है। सारी जितनी भी दिक्कतें आएंगी 120 से आएंगी। 120 अगर सस्टेन नहीं करता है तो फर्दर फॉलेंगे, 120 सपोर्ट ले जाता है तो ऊपर की दिशा में 125 से 120 और 125 का आप देखें तो क्रूशियल जो मोमेंटम है वो यहीं देखने को मिलेगा। सस्टेन कर लेता है तो 125 से ऊपर की दिशा पकड़ लेगा, सस्टेन नहीं कर पाता है तो फिर 120 ब्रेक होने के बाद नीचे की दिशा पकड़ेगा। तो अब शायद आपको क्लियर बेहतर होगा। तो वीडियो यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.